नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज 24 दिसंबर को SSC Stenographer का लास्ट एग्जाम हुआ है, तो 24 दिसंबर के फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछे गए जीके के रियल और ऑथेंटिक सवाल इस वीडियो में अपन एक्स्ट्रा फैक्ट साइड कवर करने वाले हैं। तो 50 में से एग्जैक्ट हूबहू 42 सवाल मिल चुके हैं, तो ये सभी सवाल अपन देखने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना, जो कि आने वाले किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसकी पीडीएफ फाइल आपको फर्स्ट प्लस सेकंड शिफ्ट की सेकंड शिफ्ट का वीडियो मॉर्निंग में आएगा, तो उसके बाद टेलीग्राम चैनल पर मैं डाल दूंगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिन भी कैंडिडेट ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया वहां पर आपको free of cost study material मिलता है, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक अवेलेबल है। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दोस्तों अनअकैडमी पर 2021 एग्जाम हेतु नए जो फाउंडेशन और Complete batch है वो स्टार्ट हो चुके हैं। एसएससी के एग्जाम्स की बात करूं तो 21 दिसंबर से जो नए बैच स्टार्ट हुए हैं, जिसमें आपको फुल्ली सिलेबस कवर किया जाएगा, लाइव टेस्ट होंगे टॉप एजुकेटर के द्वारा। यहाँ पर आप देख सकते हो सभी टॉप एजुकेटर आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर पढ़ने का मौका मिलेगा। डेली लाइव क्लासेज हैं, अनलिमिटेड एसेज हैं, पीडीएफ स्टडी मटेरियल भी रहेगा। तो इसमें जो पूर्ण बैच की बात करें, Complete batch चाहिए छः मंथ का रहने वाला है। तो 2021 में सरकारी नौकरी पक्का करने के लिए आप 31 दिसंबर से पहले एनरोल कर लेना, क्योंकि 31 दिसंबर के बाद है इन सभी कोर्सेज की फ़ी में हाइक होने वाला है, वृद्धि होने वाला है। अभी एसएससी एग्जाम यदि आप सब्सक्रिप्शन की बात करें तो ये छः हज़ार में बारह मंथ का हो जाएगा, जिसमें फाउंडेशन और Complete batch है वो कवर किया जाएगा। और इसमें यदि आप टेन परसेंटेज का डिस्काउंट लेना चाहते हो तो टी टी जी के कूपन कोड अप्लाई कर देना। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इकतीस दिसंबर से पहले आप एनरोल कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू करें। यहाँ पर स्पेशल thanks जिन भी कैंडिडेट ने जो सवाल रियल और ऑथेंटिक सवाल भेजे हैं टेलीग्राम पर, तो उसमें कर्ण अग्रवाल, मोहित सिदाना है, अंकित सिंह, विहान टेलर हैं, सैम हो गए, शिवम, अनिल मीणा, घनश्याम, पूजा यादव और चेतन मीणा, अरुण ठाकुर हैं, धीरज कुमार है। तो इन सभी कैंडिडेट ने जो रियल सवाल भेजे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी अपने शिफ्ट में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सवाल पूछे जाते हैं रियल, वो टेलीग्राम पर सेंड कर सकते हो। टेलीग्राम से इसके लिए जुड़ना होगा। पहला सवाल देखिएगा, प्रथम वित्त आयोग जो फाइनेंस कमीशन है, प्रथम वित्त आयोग है, उनके अध्यक्ष कौन है ये पूछा, बहुत बार मैं एक्स्ट्रा फैक्ट में बता चुका हूँ। अभी वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग है। आपको प्रथम का पूछा जो उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक है, तो ये के सी नियोगी इनके अध्यक्ष थे। वर्तमान में जो 2020 से 2025 तक वित्त आयोग है पंद्रहवां है, अध्यक्ष हैं एन के सिंह। अगला सवाल देखिए, जांस्कर और गिलगित रिवर है वो किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो जांस्कर और गिलगित है ये जो ट्राइब्यूटरी रिवर हो जाएगी इंडस की, सिंधु नदी की गिलगित है पाकिस्तान में, जांस्कर है ये लद्दाख में बहती है नदी। अन्य जो सहायक नदियां हैं इंडस की उसमें प्रमुख है झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, काबुल और कुरेम नदियां। नेक्स्ट वन देखिए, जेके रोलिंग से सवाल रिपीट हो रहे हैं। जेके रोलिंग जो ब्रिटिश ऑथर है उनके द्वारा लिखित पुस्तक कौन सी नहीं है? कल आपके पूछा था कौन सी है, तो प्रमुख पुस्तकें बता देता हूं जो जेके रोलिंग के द्वारा लिखित है।
तो इसमें ये एक तो बहुत बार पूछा जाता है जो हैरी पॉटर सीरीज़ की बुक्स हैं ये जेके रोलिंग के द्वारा लिखित हो जाएगी। फिर बात करूँ मैं कैमोरेन स्ट्राइक सीरीज़ की, इसकी बहुत सी बुक्स हैं अलग अलग टाइटल से, ये सभी जेके रोलिंग के द्वारा लिखित हैं। इसके अतिरिक्त जो अन्य बुक्स है वो भी देख लेना आप, तो वो ऑप्शन के अकॉर्डिंग था, कौन सा ऑप्शन उसमें से नहीं था। The tales of Beedle the Bard हो गया, the casual vacancy, और ये सभी आप देख सकते हो जेके रोलिंग के द्वारा लिखित प्रमुख पुस्तकें हो जाएगी। अगला सवाल देखिएगा, एनीथिंग बट खामोश किसकी आत्मकथा। प्रत्येक शिफ्ट में बुक से दो से तीन सवाल आ रहे हैं, तो एनीथिंग बट खामोश ये आत्मकथा बायोग्राफी हो जाएगी शत्रुघ्न सिन्हा की, और इसको लिखा गया है दोस्तों भारती एस प्रधान के द्वारा। नेक्स्ट वन देखिए, आरटी एक्ट है ये कब आया था, तो राइट टू एजुकेशन एक्ट है ये 2009 का आपको पूछा था, और ये जो कमेंस हुआ है एक अप्रैल 2010 से लागू है और 26 अगस्त 2009 को ये हुआ था पारित। और इस विधेयक के पास होने से बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार मिल गया है। अगला सवाल देखिए, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है वो कौन से आर्टिकल में वर्णित है, तो ये आर्टिकल 21 है जिसमें प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है। मैं आपको बता दूं स्वतंत्रता का अधिकार है जो मौलिक अधिकार में आता है, ये आर्टिकल 19 से 22 तक है। 19 में किसका है, अभिव्यक्ति जो वाक की स्वतंत्रता है, और 20 की बात करूँ तो अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण हो जाएगा। 21 जो पूछा है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता। अन्य जो मैं आपको बता देता हूँ मौलिक अधिकार, तो समता या फिर समानता का अधिकार है अनुच्छेद 14 से 18। आप कमेंट करके बताना आर्टिकल 18 में किसका उल्लेख है, विवरण है, कमेंट करके जरूर बताना। आर्टिकल 18 बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल 23 और 24 हो जाएगा। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार 25 28 है। संस्कृति और शिक्षा संबंधित उन्नीस, उनतीस से 30 है। फिर संवैधानिक उपचार का अधिकार अनुच्छेद 32। अगला सवाल देखिए, ऊंचाई से लगने वाला डर है उसे क्या कहेंगे, फियर ऑफ हाइट्स है, ये कहा जाता है एक्रोफोबिया। और गिरने का डर रहता है फियर ऑफ फेलिंग, इसे बोला जाता है दोस्तों बाष्पोफोबिया। क्या बोला जाता है, बाष्पोफोबिया। और ऊंचाई से डर लगता है उसे एक्रोफोबिया बोला जाता है। तो जो भी फोबिया है, कल भी सवाल आया था और आज भी पूछ लिया है, तो इनको जरूर देख के जाना। अगला सवाल देखिए, 2020 ICC women's T twenty world cup में भारतीय टीम की कैप्टन कौन है, जो महिला women T twenty world cup हुआ है 2020 में, तो भारतीय टीम के कप्तान की बात करें तो वो हो जाएगी दोस्तों हरमनप्रीत कौर। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भारतीय टीम की कप्तान है हरमनप्रीत कौर वर्तमान में भी। मिथाली राज है वनडे की कैप्टन है भारत की, चैंपियन रही थी इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया, उपविजेता रहा था इंडिया। नेक्स्ट वन, 2019 में यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में किस सिटी को शामिल किया, आप सभी को पता होगा, बहुत बार मैं बताता हूं एक्स्ट्रा फैक्ट में। तो 2019 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जयपुर पिंक सिटी को शामिल किया गया। इससे पहले 2018 में किया गया था मुंबई को, और उससे पहले किया गया था अहमदाबाद को। संविधान के किस भाग में राजभाषा का उल्लेख है, तो आप कहेंगे भाग है ये सत्तरवां, सत्तरवें भाग में राजभाषा का उल्लेख किया गया है। और ये आर्टिकल 343 से तीन सौ इक्यावन में वर्णन है राजभाषा का। आर्टिकल 343 है भारत की राजभाषा और लिपि देवनागरी हिंदी वाला 343। अगला सवाल देखिए, सबसे पहले एमएसपी किस पर लगाया गया था?
तो दोस्तों भारत में सबसे पहले जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, न्यूनतम समर्थन मूल्य है, ये लागू हुआ था जो हरित क्रांति आई थी उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। उस समय सबसे पहले जो फसल की बात करूँ तो गेहूं पर ये एमएसपी मूल्य है लागू किया गया था। और जो हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हुई थी, उसके दौरान गेहूं पर ये एमएसपी लागू हुआ था। और भारत में हरित क्रांति लाने का जो श्रेय है वो एम एस स्वामीनाथन को जाता है। अगला सवाल देखिए, तो ये पूछा गया है कि अल्ना फैलेंगस बोन शरीर के किस भाग की हड्डी है? तो अल्ना ये जो अग्रभाग में पाई जाने वाली एक लंबी हड्डी हो जाएगी, हाथ रहता है उसके आगे की ओर जो हड्डी है वो हो जाएगी दोस्तों अल्ना। और जो अंगुलियां हैं और ये फैलेंगस हैं, ये बोन ऑफ फिंगर्स, अंगुलियां की जो हड्डियां हैं उसे फैलेंगस बोला जाता है। तो ये हाथ के अंगुलियां की हड्डियां हो जाएगी अल्ना फैलेंगस बोन। नेक्स्ट देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1613 में किस शासक की इजाज़त से प्रथम फैक्ट्री जो सूरत में स्थापित की थी, वो कौन से मुगल शासक की इजाज़त से की थी ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1613 में? तो आपको पता होना चाहिए, जिन भी कैंडिडेट को पता होगा कि 1613 में कौन से मुगल काल का शासनकाल रहा है, वो इसका सही आंसर कर देगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर जहांगीर, क्योंकि आपको पता है ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के तत्कालीन मुगल बादशाह जहांगीर से व्यापार और सूरत में कारखाना लगाने की इजाज़त लेकर व्यापार शुरू किया गया। जहांगीर का जो कार्यकाल है वो 1605 से 1627 तक है, तो 1613 इसके मध्य है, जहांगीर करेक्ट हो जाएगा। बात करूं ईस्ट इंडिया कंपनी कौन से मुगल शासक के काल में भारत आई थी, तो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसकी स्थापना हुई थी 31 दिसंबर 1600 को हुई थी। उस समय कौन थे मुगल शासक, तो कहेंगे अकबर थे 1556 से 1605 तक। प्रथम फैक्ट्री स्थापित हुई थी सूरत में 1913 में, किसकी इजाज़त थी? जहांगीर की। सेबी को वैधानिक अधिकार कब मिला है? तो सेबी है जो उसको वैधानिक अधिकार दिया गया है उन्नीस सौ बानवे में, 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे, जो स्टॉक मार्केट एनएसई बीएसई है उनको नियंत्रित करता है सेबी। और यहाँ पर सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे के तहत 30 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को इसको वैधानिक मान्यता मिली है। स्थापना इससे पहले हो गई थी 12 अप्रैल 1988 में। अगला सवाल देखिए, माउंट एवरेस्ट पर सबसे ज़्यादा बार चढ़ने वाली महिला कौन है? तो वो है नेपाल की लखपा शेरपा। देखिए सवाल यदि इस टाइप से आ जाए कि माउंट एवरेस्ट के जो शिखर हैं, हाईएस्ट नंबर ऑफ टाइम्स जो समिट हैं, शिखर पर पहुंची हैं, वो है कामी रीता शेरपा है 24 बार। और सवाल इस टाइप से आ गया कि सबसे ज़्यादा बार चढ़ने वाली तो नेपाल की लखपा शेरपा 9 बार हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, नाइन्टी सेकेंड एकेडमी अवार्ड है या फिर इसे आप कह सकते हो ऑस्कर अवार्ड है, कल भी आया था ऑस्कर से आज भी आ गया है। तो नाइन्टी सेकेंड ऑस्कर अवार्ड में जो एकेडमी अवार्ड भी कहा जाता है, इसमें बेस्ट पिक्चर का अवार्ड कौन सी मूवी को दिया गया है? तो पैरासाइट मैंने बताया था कल। और बेस्ट डायरेक्टर की बात करूँ तो बैंग जून हो को दिया गया है, वो मूवी थी उनकी पैरासाइट। बेस्ट एक्टर हैं वो हैं दोस्तों जोआकिन फोनिक्स हैं जोकर मूवी में, और बेस्ट एक्ट्रेस हैं रानी जेलवेगर। नेक्स्ट वन देखिए, Hybrid offspring of a male lion and female tiger, मतलब जो एक नर शेर और एक मादा बाघ की संकर संतान क्या कहलाती है। कल पूछा गया था जो टाइगर हैं उनकी जो संतान रहती है उसे क्या बोला जाता है, जो कब था। आज ये पूछ लिया है जो संकर वाला हाइब्रिड जो शेर और बाघ की संतान है उसे लाइगर बोला जाता है। नेक्स्ट वन देखिए, ये सवाल पूछा गया है सेकरनई फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो सेकरनई फेस्टिवल मनाया जाता है नागालैंड में। इसे दोस्तों नागालैंड में लोकली बोला जाता है, ये बोला जाता है फाउसनई फेस्टिवल या फिर सेकरनई फेस्टिवल है नागालैंड राज्य का। और ये जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है वहाँ के अंगामी नागास पीपल के द्वारा। Last Peshwa of the Maratha empire है। मराठा एम्पायर में एक तो छत्रपति ये इनका शासक रहा था, एक पेशवा का शासक रहा था। आपको यदि पेशवा का पूछा है अंतिम शासक कौन थे पेशवा में, तो वो थे बाजीराव सेकंड। यदि ये पूछा है मराठा साम्राज्य का अंतिम शासक है जो छत्रपति थे, वो थे शिवाजी तृतीय। तो यहाँ पर ये अलग अलग सवाल मैंने आंसर बता दिया है। तो लास्ट पेशवा की बात करूँ मराठा एम्पायर में बाजीराव सेकंड है, इनका जो टेन्योर रहा है लास्ट अट्ठारह सौ इक्यावन और ये थे मराठा पेशवा के सबसे अंतिम शासक। और बाकी मैं बात करूं छत्रपति जो मराठा साम्राज्य हैं उनका अंतिम शासक तो शिवाजी तृतीय हो जाएगा 1760 से 1812 तक। उसके बाद ये थे पेशवा। और फर्स्ट जो छत्रपति एम्पायर थे, शासक थे, वो कौन थे? छत्रपति शिवाजी थे मराठा साम्राज्य के 1674 से 1680 तक शासनकाल। पृथ्वी पर ओजोन परत की मोटाई आपको पूछे तो पृथ्वी पर जो ओजोन परत है इसकी मोटाई है 300 डॉब्सन। ओजोन परत है ये मेजर की जाती है डॉब्सन, इसकी यूनिट हो जाएगी। तो पृथ्वी की सतह पर ओजोन परत की औसत जो मोटाई है वो लगभग 300 डॉब्सन इकाई है। यदि ऑप्शन में मिलीमीटर में था तो 3 मिलीमीटर हो जाएगा, 3 मिलीमीटर या 300 डॉब्सन। संविधान प्रस्तावना में प्रारंभिक शब्द कहाँ से लिए गए हैं? तो प्रस्तावना में जो प्रारंभिक शब्द हैं तो ये कहाँ से लिए गए, इस टाइप से पूछा गया। बाकी मैं प्रस्तावना की बात करूँ तो ये यूएसए से ली गई है, तो इसका आंसर यूएसए हो सकता है। इनिशियल वर्ड है we the people of India से शुरुआत होती है प्रस्तावना। सिमोना हालेप का प्रथम ग्रैंड सवाल, देखिए बाद में स्टूडेंट ने कंफर्म करके बताया, पहले एक स्टूडेंट ने ये बताया, बाद में बताया कि सेरेना विलियम्स का पूछा है, तो दोनों का बता देता हूँ प्रथम ग्रैंड स्लैम। तो यदि सेरेना विलियम्स का पूछा है जो ग्रैंड स्लैम लेता है टेनिस का, US Open, French Open, Wimbledon हो गया, और ये आपकी यदि ऑस्ट्रेलिया सेरेना विलियम्स की बात करूं तो उनका जो फर्स्ट ग्रैंड स्लैम विजेता किया है उन्होंने, विजेता रही है सत्रह वर्ष की उम्र में, ये उन्नीस सौ निन्यानवे में जीता था यूएस ओपन। तो सेरेना विलियम्स का आपको पूछा है तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ निन्यानवे में यूएस ओपन उन्होंने प्रथम ग्रैंड स्लैम जीता था। बात करूं मैं सिमोना हालेप की, जो कि दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस में टेनिस में फर्स्ट रैंक पर रह चुकी हैं सिमोना हालेप, तो इनका जो first grand slam title win किया है दो हज़ार अट्ठारह का फ्रेंच ओपन है, और फिर इन्होंने दो हज़ार उन्नीस का विंबलडन चैंपियनशिप भी जीती थी। अगला सवाल देखिएगा, रोलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? तो रोलेट एक्ट के विरोध में जो असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी महात्मा गांधी ने, वो 1920 ईस्वी में शुरुआत की थी, 5 सितंबर 1920 को।
और रोलेट एक्ट आया था वो 1919 में आया था, उसके विरोध में गांधी जी ने 1920 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। तो रोलेट एक्ट बहुत बार पूछा जाता है, 1919 में आया था। और आने का यहाँ पर रोलेट एक्ट का एक सरकारी नाम है, ये आप देख लेना, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। आप कमेंट करके बताइए जो असहयोग आंदोलन समाप्त किया गया था वो कौन सी घटना के बाद समाप्त किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कमेंट करके जरूर बताना ताकि मेरे को पता चल जाए कितने कैंडिडेट वीडियो को कंटिन्यू देख रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, भारत और किस देश के मध्य first day night pink ball test match है वो हुआ है। तो जो प्रथम बार भारत और किस देश के मध्य, भारत की बात हो रही है, भारत और किस देश के मध्य first day night pink ball test match हुआ है, तो ये हुआ है बांग्लादेश और भारत के मध्य 22 नवंबर 2019 को। तो ये प्रथम पिंक बॉल मैच या फिर आप कह सकते हो प्रथम डे नाइट मैच हुआ है। अगला सवाल देखिए, who received the Nobel prize for literature 1913 में जो साहित्य का नोबेल प्राइज मिला है वो किसे दिया गया है? तो रविंद्रनाथ टैगोर, जो कि प्रथम नोबेल प्राइज विजेता है भारतीय। अगला सवाल देखिए, सूरत की संधि किन के मध्य हुई थी? तो ट्रीटी ऑफ सूरत है, सूरत की संधि है, ये हुई थी 1775 में। किन के मध्य हुई थी? तो राघोवा और अंग्रेजों के मध्य। अब ये राघोवा कौन है? तो ये पेशवा बाजीराव प्रथम का द्वितीय पुत्र था राघोवा, इसे रघुनाथ राव भी कहा जाता है। अंग्रेजों और रघुनाथ राव के मध्य हुई थी 1775 में हुई थी और इस संधि के अनुसार अंग्रेजों ने राघवा को सैनिक सहायता देना स्वीकार कर लिया था। यीस्ट कौन सी गैस प्रोड्यूस करते हैं? तो यीस्ट है खाना बनाने के दौरान जो गैस प्रोड्यूस करते हैं वो हो जाएगी कार्बन डाइऑक्साइड है, ये गैस प्रोड्यूस की जाती है यीस्ट के द्वारा। बंगाल गजट न्यूज़पेपर किसने प्रकाशित किया था? तो बंगाल गजट न्यूज़पेपर की बात करें तो इनके प्रकाशक थे जेम्स अगस्टस हिक्की। इसे हिक्की बंगाल गजट भी कहा जाता है क्योंकि जेम्स अगस्ट हिक्की ने इसका संपादन किया था। और ये कब हुआ था? तो अंग्रेजी भाषा का ये साप्ताहिक न्यूज़पेपर था, कोलकाता से सन सत्रह सौ उन्यासी से इसकी शुरुआत हुई है। और बंगाल गजट भारत में प्रकाशित होने वाला एक अंग्रेजी भाषा का पहला समाचार पत्र था। भारत में प्रकाशित होने वाला अंग्रेजी भाषा का प्रथम समाचार पत्र बंगाल गजट है, सत्रह सौ उन्यासी में जेम्स अगस्ट हिक्की के द्वारा प्रकाशित किया गया था। सुदर्शन झील का निर्माण कहाँ पर किया है? एग्जाम में रिपीट होता सवाल, बहुत बार बता चुका हूँ। सुदर्शन झील कहाँ पर है? तो ये गिरनार सौराष्ट्र गुजरात में हो जाएगी सुदर्शन झील। और इस झील का निर्माण है ये चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश से किया गया था। मौर्य शासक चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश पर सबसे पहले इस झील का निर्माण किया गया था गिरनार सौराष्ट्र में। इसके बाद इसका बहुत बार है कंस्ट्रक्शन हुआ है, पुनर्निर्माण हुआ है, रिकंस्ट्रक्शन। तो रीबुल्ट यहाँ पर किया गया है इस लेक को। ये पूछा जाता है बहुत बार कौन से शाका शासक के काल में जो सुदर्शन झील है उसका पुनर्निर्माण किया गया है, तो ये हो जाएगा रुद्र दमन।
एक और पुनर्निर्माण किया गया है जो स्कंद गुप्त के आदेश से गुप्त काल में हुआ था। चक्रपालित ने इस झील का पुनर्निर्माण, तो इन्होंने पुनर्निर्माण किया है। सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने गिरनार सौराष्ट्र में है सुदर्शन झील। वायु के द्वारा जो पोलिनेशन होता है, परागण होता है, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन था, आप कमेंट करके बताना एग्जैक्ट क्या सवाल था। तो वायु परागण को इंग्लिश में बोला जाता है एनिमोफिली बोला जाता है, एनिमो यानी विंड, फिली यानी टू लव। तो ऐसे पादपों में पुष्प एकलिंगी, रंगहीन, सुगंध रहित होते हैं। तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बता देता हूँ जिसमें वायु से प्रवेश करते हैं पुंकेसर जो होते हैं, तंतु लंबे तथा पुष्प से बाहर की ओर मुक्त होते हैं ताकि परागकण वायु से प्रवेश कर सकें। और प्रमुख जो यहाँ पर बता देता हूँ जो परागण होता है पुष्प, जैसे कि हो गए आपकी चिनार है, बीच है, अलदार, ओक है, विल्लो, एल्म के पेड़, गेहूं, मक्का, जई, चावल, बिछुआ है। ये प्रमुख उदाहरण है जिसमें पराग को हवा के द्वारा ले जाया जाता है। आप कमेंट करके बताना एग्जैक्ट जो वायु परागण था उससे क्या सवाल था। नेक्स्ट वन देखिए, फिल्म फेयर अवार्ड से आज सवाल पूछा गया है कि बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड किसे दिया गया है 2020 में। तो बेस्ट यहाँ पर सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड 2020 में मिला है जाय ओझा को। गली बॉय मूवी को सबसे ज़्यादा यहाँ पर फिल्म फेयर तेरह अवार्ड मिले हैं। तो इस मूवी में सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड दिया गया है जय ओझा को। और फिर मैं बात करूँ 2019 में जो बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड दिया गया था फिल्म फेयर अवार्ड के तहत, वो पंकज कुमार को दिया गया था। बेस्ट फिल्म जो कौन सी है 2020 में फिल्म फेयर अवार्ड में जो गली बॉय हैं, और ज़्यादातर अवार्ड यहाँ पर गली बॉय को मिला है। बेस्ट डायरेक्टर जोया अख्तर हैं, ये गली बॉय मूवी के डायरेक्टर थे। Best actor Ranveer Singh Gully Boy, best actress Alia Bhatt Gully Boy. अगला सवाल देखिएगा, टुवर्ड फ्रीडम एंड ऑटोबायोग्राफी पुस्तक के ऑथर हैं, तो ये जवाहरलाल नेहरू की ऑटोबायोग्राफी। आप कमेंट करके बताइए इससे पहले जो शत्रुघ्न सिन्हा की ऑटोबायोग्राफी थी, क्या इसमें ये ऑप्शन दिया गया था या फिर ये अलग से सवाल पूछा गया है। स्टूडेंट ये बताया तो टुवर्ड फ्रीडम ये ऑटोबायोग्राफी है, जवाहरलाल नेहरू की एन ऑटोबायोग्राफी से कहा जाता है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर महात्मा गांधी ने 11 सितंबर 1906 को सत्याग्रह शब्द का, देखिए ये क्वेश्चन किस टाइप से पूछा गया था आप कमेंट करके बताना। स्टूडेंट बता रहे हैं कि प्रथम सत्याग्रह है महात्मा गांधी का, तो यहाँ पर यदि सत्याग्रह शब्द का प्रयोग का पूछा गया है तो इस टाइप से हो जाएगा कि महात्मा गांधी ने 11 सितंबर 1906 को सत्याग्रह शब्द का पहली बार इस्तेमाल किया था दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद के खिलाफ। तो सत्याग्रह शब्द की बात करें, ये पूछा गया तो 1906 में हुआ था, महात्मा गांधी ने रंग भेद के खिलाफ दक्षिण अफ्रीका में किया था। और सवाल इस टाइप से पूछा गया है कि गांधी जी के नेतृत्व में भारत में किया गया पहला सत्याग्रह, तो ये हो जाएगा चंपारण सत्याग्रह 1917 में किया गया था। कमेंट करके बताना जिन भी कैंडिडेट का था फर्स्ट शिफ्ट में किस टाइप से ये एग्जैक्ट सवाल था। पटियाला में कौन सा गार्डन नहीं है, ऑप्शन पर आधारित है। जो प्रमुख गार्डन है जैसे कि ये हो जाएगा बारंदारी गार्डन है, न्यू पार्क गार्डन है, रोज गार्डन और पटियाला है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर ओस्टियोलाइसिस किससे संबंधित है, एक बीमारी भी है ओस्टियोलाइसिस है, जो कि ऐसी स्थिति है जहाँ हड्डी के ऊतक है वो नष्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट वन देखिए कॉक्स बाजार तटीय क्षेत्र कहाँ पर है, तो ये है दोस्तों साउथ ईस्ट कोस्ट है बांग्लादेश का। किस देश में है कॉक्स बाजार है तटीय क्षेत्र, कोस्टल एरिया बीच है, ये बांग्लादेश में है। अगला सवाल देखिए इंडियन बैंक में किस बैंक का विलय हुआ है। आज सेकेंड शिफ्ट में भी एक बैंक का मर्जर से सवाल पूछा गया था, फर्स्ट में भी पूछ लिया है, कल भी पूछा गया था, तो इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा टॉपिक है ये।
तो इलाहाबाद इलाहाबाद बैंक का जो विलय, अब देखिए एक अप्रैल को ये हुआ है, एक अप्रैल 2020 को टोटल 10 बैंकों का जो पब्लिक सेक्टर की बैंक थी विलय हो गया। अब टोटल 12 रह गई है पी पब्लिक सेक्टर की बैंक। और इलाहाबाद बैंक सवाल पूछे गए इंडियन बैंक में किसका विलय हुआ, तो आप कहेंगे इलाहाबाद बैंक का। बाकी ओबीसी और यूनाइटेड बैंक का कल पूछा गया था, इसका विलय पीएनबी में हुआ है। सिंडिकेट बैंक का हुआ है केंद्रा में। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है, ये आंध्रा बैंक और कॉर्पोरेशन बैंक का विलय हुआ है। अगला सवाल देखिए, रासलीला पर आपका एक सवाल था, आप कमेंट करके बताना एग्जैक्ट क्या था। एक सवाल इस टाइप से था कि C is the chemical symbol of which element, C हो जाएगा कार्बन का एलिमेंट का सिंबल। नेक्स्ट वन देखिए, म्यांमार की राजधानी है तो ये नाइपिडो हो जाएगी। श्वेत क्रांति से भी स्टूडेंट सवाल बता रहे हैं तो इसे दुग्ध क्रांति या फिर ऑपरेशन फ्लड बोला जाता है, जो कि 13 जनवरी 1970 को इसकी शुरुआत हुई। आप कमेंट करके बताना, एक तो हरित क्रांति वाला जो था सबसे पहले एमएसपी लागू हुई थी गेहूं पर, और श्वेत क्रांति या फिर हरित क्रांति, ये दो एक ही सवाल में थे या अलग-अलग थे। श्वेत क्रांति की बात करूं, दुग्ध क्रांति ही, ये 13 जनवरी 1970 की इसकी भारत से शुरुआत हुई थी। वर्गीस कुरियन को इसका जनक माना जाता है। एक इस टाइप से सवाल था, एग्जैक्ट सवाल नहीं मिला है तो ये सवाल क्या था आप कमेंट करके बता देना। और बाकी मिलते हैं, सेकंड शिफ्ट का वीडियो आपको सुबह मिल जाएगा, उसके बाद पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अभी ये एग्जाम हो चुका है, सभी एग्जाम्स कवर हो चुके हैं, तो पीडीएफ है वो कल सुबह आपको दे दी जाएगी। धन्यवाद।